हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट नाइन वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट नाइन वीडियो में प्रश्नावली सिक्स सी पे है और क्वेश्चन नंबर है थ्री। कह रहा निम्न आकृति में देख लीजिए, त्रिभुज O D C, O D C समरूप है त्रिभुज ओ बी ए के, ओ बी ए के समरूप है। कह रहा है एंगल बी ओ सी एक सौ पच्चीस डिग्री है, जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं। एंगल सी डी ओ सत्तर डिग्री है, यह भी चित्र में दिया हुआ है, ठीक है, सी डी ओ सत्तर डिग्री है। तो हमें क्या निकालना है, D O C, D C O और एंगल ओ ए बी ज्ञात करने के लिए करा है। तो पहले लिख लेते हैं हमारे पास क्या दिया हुआ है। दिया है हमारे पास कि त्रिभुज ओ डी सी समरूप है त्रिभुज ओ बी ए के, एंगल बी ओ सी दिया है एक सौ पच्चीस डिग्री, एक सौ पच्चीस डिग्री और एंगल सी डी ओ दिया है सत्तर डिग्री, ठीक है। तो ज्ञात करना है, तो ज्ञात करना है, यहाँ पे साबित नहीं करना है, यहाँ ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, तो एंगल डी ओ सी क्या होगा, एंगल डी सी ओ क्या होगा और एंगल ओ ए बी क्या होगा, ये तीनों को ज्ञात करना है। ध्यान से देखिए अब इसका हल। डी ओ सी, डी ओ सी की बात करते हैं। अच्छा, ये दोनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होगा ना जी रैखिक युग्म से, तो हम लिख सकते हैं कि एंगल डी ओ सी और प्लस एंगल बी ओ सी बराबर में एक सौ अस्सी डिग्री। कैसे होगा, तो ये रैखिक युग्म है ना, तो इन दोनों का योग एक सौ अस्सी होगा, रैखिक युग्म। चलिए, तो यहाँ पे हमें डी ओ सी निकालना है और ये आपका एक सौ पच्चीस डिग्री दिया, तो ये ले जाके उधर घटा देंगे एक सौ पच्चीस एक सौ अस्सी में से, तो एंगल डी ओ सी जो होगा आपका पचपन डिग्री आ जाएगा। तो ये हमने पचपन डिग्री निकाल दिया। अब हमें क्या निकालना है, D C O, angle D C O. तो ये देखो, इन तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होगा ना, या फिर इन दोनों का योग इस बाह्य कोण के बराबर होगा, हम लोग ये भी कह सकते हैं, हम लोग कह सकते हैं ना इस तरह से। तो चलिए आप देखिए यहाँ पे ये पहले के लिए हो गया, अब इसका दूसरा वाला देखते हैं। हम लोग यहाँ एंगल डी सी ओ, ये वाला डी सी ओ आप plus angle C D O, C D O, इन दोनों का योग इसका और इसका इस बाह्य कोण के बराबर हो जाएगा ना जी, एंगल बी ओ सी के बराबर होगा। या इस त्रिभुज के तीनों कोणों का योग भी एक सौ अस्सी लेके भी हम लोग यहाँ बना सकते थे। क्यों होगा, यहाँ बाह्य कोण से होगा। बाह्य कोण जो होता है, है ना, बाह्य कोण जो होता है वह सुदूर दो अंत त्रिभुज के सुदूर दो अंत कोणों के योग के बराबर होता है, यही ना होता है जी। चलिए, तो अब देखिए यहाँ पे हमें एंगल डी सी ओ ज्ञात करना है और सी डी ओ का वैल्यू यहाँ पे 70 डिग्री दिया है, फिगर में आप देख रहे हैं, और बी ओ सी आपका 125 डिग्री दिया है। तो इसको आप उधर ले जाकर घटाएंगे तो एंगल डी सी ओ जो होगा आपका 55 डिग्री नहीं आ जाएगा, यहाँ भी 55, ये भी 55 हो गया। अब देखिए हमें क्या निकालना है, angle O A B, O A B देख लीजिए ये वाला निकालना है। तो हमारे पास यहाँ दिया हुआ है कि त्रिभुज ओ डी सी समरूप है त्रिभुज ओ बी ए के, यह दिया हुआ है, ठीक है, इसीलिए यह दिया हुआ है, यह तीसरा कोण निकाल गया। तो दो हम लोग पता है, हम लोग को पता है कि दो समरूप, दो समरूप त्रिभुजों के, त्रिभुजों के संगत कोण बराबर होते हैं, संगत कोण बराबर होते हैं। तो यहां से देखिए हमें क्या निकालना है, एंगल ओ ए बी निकालना है। तो एंगल ओ ए बी किसके बराबर हो जाएगा, तो एंगल ओ ए बी, यहां देखो हमारे पास त्रिभुज कौन सा दिया है, ओ डी सी समरूप है ओ बी ए के, ध्यान से देखिएगा, ओ डी सी समरूप है ओ बी ए के। तो लास्ट में कौन सा शीर्ष इसमें आ रहा है, ये वाला, तो यह इसके संगत होगा ना। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि एंगल, एंगल हमें कौन सा एंगल निकालना था, ओ ए बी, ध्यान से देखिएगा ओ ए बी, तो जो देखो इसमें नाम कैसे लिखा है हमने, ओ ए बी इसको लिखा है, तो यहाँ लिखेंगे ओ सी डी, ओ सी डी त्रिभुज, यहां से भी हमें नाम पता चला है, यहां से भी पता चला है, O C D, angle O C D बराबर हो जाएगा। तो यह कितना डिग्री है, ये अभी आपका तो 55 ही डिग्री है ना जी, तो तीनों कोण यहाँ 55 डिग्री हो गए। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, कह रहा है त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी आर और क्यू आर पर क्रमशः बिंदु एस और टी इस प्रकार स्थित है। चलिए पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि त्रिभुज ले लेता हूँ, फिगर भी बनाते चलते हैं साथ में तो अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो यहाँ पे मैं त्रिभुज ले लिया, इसका नाम मैं यहाँ पी क्यू आर ले लेता हूँ। कौन कौन सी भुजाओं, तो भुजा पी आर और क्यू आर पर, भुजा पी आर पर कौन स्थित है, एस है, ठीक है, और भुजा क्यू आर पर कौन स्थित है, टी स्थित है। किस प्रकार से स्थित है कि एंगल पी यानी यह वाला कोण, यह वाला कोण किसके बराबर हो जा रहा है, एंगल आर टी एस के, एंगल आर टी एस, यहां से ऐसे मिलाएंगे तो ये इसके बराबर हो जा रहा है, यह कोण इस कोण के बराबर है। तो हमें इन दोनों त्रिभुजों को समरूप करना है। तो पहले लिख लेते हैं क्या दिया हुआ है और फिर क्या सिद्ध करना है। त्रिभुज पी क्यू आर में एस तथा टी क्रमशः क्रमशः भुजा पी आर तथा क्यू आर पर स्थित है। ठीक है, और क्या दिया हुआ है, इस प्रकार स्थित है कि एंगल पी बराबर है एंगल आर टी एस के। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है कि त्रिभुज आर पी क्यू समरूप होगा त्रिभुज आर टी एस के। ध्यान से देखिए, आर पी क्यू त्रिभुज आर टी एस के समरूप होगा। यहाँ पे देखो दिया भी है ना, तो ध्यान से देखो संगत दिया है सिर्फ, मैंने दोनों त्रिभुज में आर से शुरू किया है। अच्छा, उसके बाद देखो यहाँ पे यह कोण वाला लिया है जो है ना, टी लिया है यहाँ, और इसमें कौन सा सेकंड में लिया है, पी लिया है। तो ना संगत शीर्षों का ध्यान रखता है, क्वेश्चन में भी ध्यान रखना है और हमें भी ध्यान रखना है। तो देख रहे हो ना यहाँ पे आर पी क्यू लिए तो यहाँ पे आर टी एस ले लिया गया। तो संगत को शीर्षों को, संगत शीर्षों को ध्यान में रखते हुए ही लिखा जाता है यहाँ पे, तभी आपका सही लिखना होगा, वो सही कहलाएगा। ठीक है, नहीं तो गलत, बहुत लोग गलत सही लिख देते हैं। कई लोग क्या करेंगे, इसको पी क्यू आर और इसको आर टी एस जो मन में आए ऐसे लिख के दिखा देते हैं, तो वो गलत होता है। हमें संगत शीर्षों का भी ध्यान रखना होता है। चलिए अब इसका प्रमाण देखते हैं। हमें यहाँ पे इन दोनों त्रिभुजों को समरूप करना है, तो लिखेंगे कि त्रिभुज आर पी क्यू तथा त्रिभुज आर टी एस में, तो हमें दो चीजें बराबर चाहिए ना, तो एक तो कोण ये बराबर ही दे दिया है, देख लो। अगर मैं यहाँ पे आर पी क्यू की बात करूं तो यहाँ पे एंगल पी उसमें है ही, और आर टी एस की बात करूं तो एंगल आर टी एस यहाँ है, ये दिया हुआ है। अच्छा, और दोनों त्रिभुजों में उभयनिष्ठ कोण एंगल आर दिया है, दोनों में है, तो एंगल आर दोनों में ले सकते हैं, ये उभयनिष्ठ है, ये तो बराबर होंगे ना जी, उभयनिष्ठ है। ठीक है, तो यहां से त्रिभुज आर पी क्यू समरूप हो जाएगा त्रिभुज आर टी एस के। कैसे? तो एंगल एंगल समरूपता से। सिंपल सा क्वेश्चन था, समझ गए। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। कह रहा है कि निम्न आकृति में यदि त्रिभुज ए बी ई सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के, तो हमें यहाँ दिखाना है, क्या दिखाना है साबित करके कि त्रिभुज ए डी ई समरूप होगा त्रिभुज ए बी सी के। चलिए देखते हैं, हमारे पास दिया हुआ है कि यहाँ दो त्रिभुज कौन कौन से, ए बी ई सर्वांगसम है त्रिभुज ए सी डी के, और हमें क्या सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है तो सिद्ध करना है कि त्रिभुज ए डी ई समरूप है त्रिभुज ए बी सी के। चलिए अब इसका हम लोग प्रमाण देखते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पे हमारे पास त्रिभुज ए बी ई सर्वांगसम दिया है त्रिभुज ए सी डी के। ठीक है, ये हमारे पास दिया है। तो हम लोग जानते हैं कि अगर दो त्रिभुज सर्वांगसम हो तो उनका क्षेत्रफल बराबर होता है। दो त्रिभुज नहीं, कोई भी आकृति होगी तो उनका क्षेत्रफल बराबर होगा, अगर वो सर्वांगसम है तो। तो दो सर्वांगसम सर्वांगसम आकृतियों, दो सर्वांगसम आकृतियों का क्षेत्रफल बराबर होता है। ठीक है, इसके कारण से यहां पर area of triangle A B E बराबर हो जाएगा area of triangle A C D. A B E और ए सी डी इन दोनों का क्षेत्रफल बराबर हो जाएगा। हम लोग क्या करते हैं कि दोनों तरफ से, दोनों तरफ से हम लोग यहाँ क्या करते हैं, area of triangle A D E घटा देते हैं। अब आप सोच रहे होगे कि सर ये सब क्यों कर रहे हैं। देखिए हमें दिखाना है इन दोनों को समरूप, तो समरूप दिखाने के लिए कोण है या संगत भुजा का अनुपात। तो जब सर्वांगसम आकृति दे उसी के आधार पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, कोण को बराबर दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इसीलिए ये सारी क्रिया मैं कर रहा हूँ। तो अगर आप क्लास नाइन्थ पढ़े होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं यहाँ पे ये सब कर क्या रहा हूँ। तो ए बी ई और ए सी डी में ये उभयनिष्ठ है ये क्षेत्र, तो इसी को मैं घटा दे रहा हूँ दोनों में से। Area of triangle A B E में से घटा देते हैं area of triangle A D E. ठीक है, ए बी ई में से ये ए डी ई घटा दिए और बराबर में area of triangle A C D में से घटा दिए area of triangle A D E. तो देखो ए बी ई में से जब ये ए डी ई घट जाएगा तो यहाँ पे आपका ये वाला बचेगा, बचेगा ना ये दो, ये वाला ट्रायंगल, तो इसका नाम क्या दे देंगे, area of triangle D E B, D E B. A C D में से अगर ए डी ई घटेगा तो ये वाला बचेगा, तो इसका नाम क्या हो जाएगा आपका एरिया ऑफ ट्रायंगल, आप इसे लिख दोगे E D C, D E B और आपका ई डी सी, इन दोनों का क्षेत्रफल देखो बराबर हो रहा है। तो दोनों का आधार एक ही है, तो हमें पता है कि एक ही आधार वाले अगर दो त्रिभुजों का क्षेत्रफल बराबर हो तो वो एक ही समांतर के बीच स्थित होते हैं। तो हम लिख सकते हैं कि एक ही आधार वाले, एक ही आधार वाले दो त्रिभुजों का क्षेत्रफल बराबर हो, बराबर हो तो वे एक ही समांतर के बीच, एक ही समांतर के बीच स्थित होते हैं, बीच स्थित रहते हैं। ठीक है, यानी इसका मतलब यह हो गया कि हम लोग कह सकते हैं कि ये डी बी सी के समांतर है, डी बी सी के समांतर है। तो जब ये डी बी सी के समांतर होगा तो यह वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा और यह वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा, संगत कोण हो जाएगा ना जी। ठीक है, क्योंकि ये तिर्यक रेखाएं हैं तो हम लोग इन दोनों त्रिभुजों को यहाँ से समरूप नहीं कर सकते हैं। चलिए तो हम लोग लेते हैं त्रिभुज ए डी ई तथा त्रिभुज ए बी सी में देख लीजिए हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, तो हमें समरूप करना है तो यहाँ पे ले लेंगे एंगल ए डी ई बराबर में एंगल ए बी सी, संगत कोण के युग्म है ये, क्योंकि ये समांतर दिया है तो ये संगत कोण आपस में बराबर होंगे। अच्छा, दूसरा एंगल ए ई डी बराबर में एंगल ए सी बी, ये भी आपके संगत कोण के युग्म ही है, और एंगल ए एंगल ए दोनों में है, तो हमें तीन कोण क्या दिखाने की जरूरत है, दो ही कोण से काम हो जाएगा। त्रिभुज ए डी ई समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए बी सी के, कैसे, एंगल एंगल समरूपता से। ठीक है, तो यहाँ पे ये आपका समरूप हो गया, प्रमाणित हो गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, कह रहा है समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी की बढ़ाई गई भुजा ए डी पर स्थित ई एक बिंदु है। पहले मैं यहाँ पे समांतर चतुर्भुज फिगर बनाते चलता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो हम लोग यहाँ पे एक समांतर चतुर्भुज की रचना कर लेते हैं। ठीक है, हम लोग यहाँ पर एक समांतर चतुर्भुज की रचना कर लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। ये आपका एक समांतर चतुर्भुज हो गया। चलिए अब इसका नाम हम यहाँ पे देते हैं ए बी सी डी। क्या है, बढ़ाई भुजा, बढ़ाई गई भुजा ए डी पर स्थित ई एक बिंदु है। अच्छा, ए डी को बढ़ाया जा रहा है इस तरह से, और ये कहाँ चला जा रहा है, ई एक बिंदु आगे आगे यहाँ पे इस पर ई एक बिंदु है। ठीक है, तथा बी ई भुजा सी डी को एफ पर प्रतिच्छेद करती है। देखिए बी ई ये होगा, ये सी डी को कहाँ पे काट रहा है, एफ पर काट रहा है। तो हमें इन दोनों को सम, सम, समरूप दिखाना है, किसको, ए बी ई को और आपका सी एफ बी को। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है और क्या सिद्ध करना है। पहले जो दिया है लिख देते हैं। ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है।
ठीक है। अच्छा, ए डी को ई तक बढ़ाया गया है, ठीक है। और क्या लिख सकते हैं कि बीई, बी जो है सी डी को एफ पर काटती है या प्रतिच्छेद करती है, प्रतिच्छेद करती है। तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि त्रिभुज ए बी ई समरूप होगा त्रिभुज सी एफ बी के। ठीक है, चलिए अब हम लोग इसका प्रमाण देखते हैं। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए, हमें इन दोनों को ए बी ई और सी एफ बी, इन दोनों को क्या दिखाना है, समरूप दिखाना है। तो हमें दो कोण बराबर मिल जाए तो काम बन जाएगा ना। तो देखो ना, ये आपका यह क्या है, ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, तो एंगल ए एंगल सी के बराबर नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। अच्छा, दूसरा यह वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये इसके समांतर है और ये तिर्यक हुआ तो ये एकांतर अंतः कोण से बराबर हो जाएगा, होगा ना। तो हमारा तो समरूप हो गया यहीं से। तो हम लोग लेते हैं त्रिभुज ए बी ई तथा त्रिभुज सी एफ बी में, इन दोनों त्रिभुजों में देखेंगे ए बी ई और सी एफ बी में। पहला मैंने जैसे बोला कि एंगल ए बराबर एंगल सी, क्यों? क्योंकि हमें पता है कि समांतर चतुर्भुज के समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं या आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं। ठीक है। अच्छा, दूसरा क्या हो जाएगा, तो दूसरा हो जाएगा एंगल ए ई बी, ध्यान से देखिए ए ई बी यह वाला कोण बराबर हो जाएगा एंगल, देखो यहाँ पे नाम देखना ए ई बी लिए तो उसी के अनुसार यहाँ पे भी लेंगे एंगल सी बी एफ। तो यह कोण इस कोण के बराबर क्यों हो रहा है, देख लो सी बी एफ, यह कोण क्यों हो रहा है, एकांत एकांतर अंतः कोण से हो जाएगा, एकांतर अंतः कोण से। तो यहाँ पर अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से, तो यहाँ से समरूप नहीं हो जाएगा, त्रिभुज ए बी ई समरूप हो गया त्रिभुज सी एफ बी के। कैसे समरूप हो गया, तो एंगल एंगल समरूपता से। तो हमने यहाँ इसे प्रमाणित करके दिखा दिया, समझ गए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन है सेवन नंबर, कह रहा है सी डी और जी एच क्रमशः एंगल ए सी बी और एंगल ई जी एफ के ऐसे समद्विभाजक हैं कि बिंदु डी और एच क्रमशः त्रिभुज ए बी सी और एफ ई जी की भुजाओं ए बी और एफ ई पर स्थित है। तो चलिए हम लोग यहाँ से हमें ये तो पता चला कि पहले दो त्रिभुज बनाने होंगे, ए बी सी और एफ ई जी। पहले मुझे यही दिख रहा है, पहले मैं ये काम कर लेता हूँ, फिर आपको आगे क्वेश्चन समझाता हूँ, ठीक है। चलिए ए बी सी यह आपका एक त्रिभुज हो गया। दूसरा त्रिभुज कौन सा है, एफ ई जी, ठीक है। और ये दोनों समरूप भी दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए यहां पर कह रहा है कि इसकी भुजा ए बी पर, ए बी पर कौन स्थित है, डी स्थित है। तो ए बी पर मैं यहाँ पर एक डी बना देता हूँ, यहाँ बिंदु ले लेता हूँ। और आपका यह एफ ई पर, एफ ई पर कौन बिंदु स्थित है, एच स्थित है। चलिए यहाँ पे मैं बिंदु एच ले लेता हूँ। अब आगे देखिए कह रहा है कि सी डी, यहां से अब समझ में आएगा, C D angle A C B का समद्विभाजक है, सी डी ये होगा एंगल ए सी बी का समद्विभाजक है। अच्छा दूसरा जी एच जो है ये वाला angle E G F, E G F इसका समद्विभाजक है ना जी। समद्विभाजक ये कोण के समद्विभाजक है, यानी कि यह कोण इस कोण के बराबर होगा और यह वाला कोण इस कोण के बराबर होगा, इसका मतलब यही ना हुआ। चलिए अब इसके बाद देखिए, तो पहले लिख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है और क्या सिद्ध करना है। दिया है हमें कि त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज, अपनी भाषा में लिख देते हैं हम लोग, एफ ई जी में, इन दोनों त्रिभुजों में यहाँ क्या कह रहा है कि सी डी और जी एच क्रमशः क्रमशः एंगल ए सी बी और एंगल ई जी एफ का समद्विभाजक है, का समद्विभाजक है, यह दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा और क्या दिया है कि त्रिभुज ए बी सी समरूप है त्रिभुज एफ ई जी के, ठीक है। चलिए अब लिखते हैं, तो सिद्ध करना है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें, तो हमें सिद्ध करना है, हमें यहाँ पे सिद्ध करना है। पहला देखिए, पहले में दिया है कि सी डी बटा जी एच बराबर ए सी बटा एफ जी। दूसरे में क्या सिद्ध करना है, त्रिभुज डी सी बी समरूप है त्रिभुज एच जी ई के। तीसरे में क्या दिखाना है, त्रिभुज डी सी ए समरूप है त्रिभुज एच जी एफ के। ठीक है, तो चलिए अब एक एक करके यहाँ पे हम लोग इसको साबित करके देखते हैं। तो पहले देखो, हमें प्रमाणित करने के लिए मुझे तो पहले क्या करना होगा, इन दोनों त्रिभुजों को समरूप ही दिखाना होगा। ये हम दूसरा और तीसरे को पहले प्रूव करेंगे, बाद में फर्स्ट वाले की बात। फर्स्ट वाला तो इन दोनों के आधार पर ही जिस जिससे भी हो देख लीजिए ना, C D G H, C D G H और ए सी और जी एफ, ए सी और ये आपका एफ जी, ये दो। तो यहाँ पे हमें सिंपली हमें ये छोटा वाला दोनों त्रिभुज समरूप कर देने से यह पहला तो प्रूफ हो ही जाएगा, यानी तीसरा नंबर प्रूफ करने से पहला नंबर आसानी से हो जाएगा, क्योंकि दो त्रिभुज समरूपों के दो समरूप त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। उससे अगर मैं तीसरा वाला प्रमाणित कर देता हूँ तो पहला वाला तो अपने आप ही हो जाएगा। तो हमारा टारगेट है कि पहले इन दोनों छोटे छोटे त्रिभुजों को समरूप करना। तो समरूप करने के लिए दो कोण कम से कम बराबर होने चाहिए, तो हम लोग वही दो कोण देखेंगे। हमारे पास यहाँ दिया हुआ है कि आपका सी डी और जी एच क्रमशः क्रमशः एंगल ए सी बी और एंगल ई जी एफ का समद्विभाजक है, यानी उनको दो बराबर भागों में बांट रहा है। तो इसके अनुसार मैं लिख सकता हूं, यहाँ पे लिख सकता हूं कि एंगल ए सी डी बराबर एंगल बी सी डी, ध्यान से देखिए, ए सी डी बराबर एंगल बी सी डी और बराबर one by two of angle A C B, ठीक है, ए सी बी का आधा यह भी हो जाएगा और यह भी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों आपस में बराबर हैं तो पूरे के आधे होंगे ना जी। अच्छा, इसी प्रकार अगर मैं इसमें बात करूंगा तो लिखूंगा एंगल एफ जी एच बराबर angle E G H, E G H किसका आधा हो जाएगा, तो half of angle F F G E, F G E, यह इसके बराबर है तो ये पूरे का आधा होगा। चलिए समझ रहे हैं, तो इसको मैं समीकरण एक मान लेता हूं और इसको समीकरण दो मान लेता हूं। अब देखिए हमारे पास चूंकि त्रिभुज ए बी सी समरूप त्रिभुज दिया है त्रिभुज एफ ई जी के, A B C F E G के समरूप है, यह हमारे पास दिया हुआ, तो समरूप त्रिभुजों के संगत कोण बराबर हो जाएंगे ना जी। चलिए तो यहाँ पे लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं ना जी हम कि दो समरूप, यहाँ लिख देता हूं मैं, दो समरूप, दो समरूप त्रिभुजों के संगत कोण बराबर होते हैं, संगत कोण बराबर होते हैं, बराबर होते हैं। दो समरूप त्रिभुजों के संगत कोण बराबर होते हैं। तो यहां से देखिए, यह दोनों त्रिभुज ए बी सी और एफ ई जी ये दोनों समरूप हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा एंगल ए बराबर में एंगल एफ, ठीक है, एंगल बी बराबर में एंगल ई, अच्छा, और हो जाएगा एंगल सी। अच्छा, एंगल सी को मैं पूरा नाम दे देता हूं, एंगल ए सी बी, और किसके बराबर हो जाएगा एंगल ई, एंगल जी के। तो इसका पूरा नाम दे देता हूं एंगल एफ जी ई। मैं ऐसा पूरा नाम इसलिए दे रहा हूं क्योंकि हमने ऊपर यहाँ पूरा नाम लिखा हुआ है, इसलिए ऐसा कर रहा हूं, ठीक है। अब क्या करता हूं, एक बट्टा दो से इसमें गुणा कर देता हूं, एक बट्टा दो से गुणा करने पर तो यहाँ हो जाएगा one by two of angle A C B बराबर one by two of angle F G E, ऐसे हो जाएगा। देखो यह दोनों आपस में बराबर हुए तो इसका मतलब यह कोण भी आपस में बराबर हो जाएंगे। तो यहाँ पे लिख सकते हैं ये दो, इनका हाफ बराबर हो गया, देख रहे हैं ना, ये बराबर हो रहा है, तो ये दोनों भी, ये दोनों भी बराबर हो जाएंगे। तो यहाँ से हो जाएगा एंगल ए सी डी बराबर में ए सी डी बराबर एंगल एफ जी एच बराबर एंगल बी सी डी बराबर एंगल ई जी एच। देखे ना, हमने चारों एक दूसरे के बराबर यहाँ दिखा दी, ठीक है। तो ऐसा क्यों हुआ, तो यहाँ लिख देंगे समीकरण एक तथा दो से। अब देखिए हमें दो इस त्रिभुज को और इस त्रिभुज को समरूप करना है, इस त्रिभुज को और इस त्रिभुज को समरूप करना है। तो मैं पहले तीसरे नंबर वाले को समरूप कर रहा हूं क्योंकि तीसरे नंबर से हमारा पहला वाला प्रूफ हो जाएगा। तो हमारा तीसरा वाला क्या था, तो हमें समरूप दिखाना था थर्ड में कि त्रिभुज आपका जो डी सी ए है ना, समरूप होगा एच जी एफ के। तो हम लोग लेते हैं त्रिभुज आपका कौन सा हो जाएगा, डी सी ए तथा त्रिभुज एच जी एफ, इन दोनों त्रिभुजों में, अच्छा डी सी ए और एच जी एफ। तो यहाँ वाला यह कोण इस कोण के बराबर हमने यहाँ ऊपर दिखा दिया है कि एंगल ए सी डी बराबर है एंगल एफ जी एच के। देख लीजिए एफ जी एच, ये दोनों इसी के ना कोण है जी, इसका ये है, इसका ये है। अच्छा, और ऊपर हम लोग एंगल ए एंगल एफ के भी बराबर दिखाए हैं, साबित कर चुके हैं।
ठीक है, तो यहां से क्या हो जाएगा, दोनों त्रिभुज समरूप नहीं हो जाएगा, त्रिभुज डी सी ए समरूप हो जाएगा त्रिभुज एच जी एफ के। कैसे? तो एंगल एंगल समरूपता से। तो ये जब समरूप हो गया तो हमें पता है, ये पहला वाला तीसरा वाला प्रूफ हो गया, अब इसी के आधार पर पहला वाला दिखा देंगे। तो हमें पता है तीसरे पहले वाले के लिए देखिए, फर्स्ट नंबर के लिए दो समरूप दो समरूप त्रिभुजों के त्रिभुजों के संगत भुजाओं का अनुपात संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है, अनुपात बराबर होता है। तो यहां से हम लोग देखेंगे इन दोनों त्रिभुजों में, ठीक है, तो हमें लेना था सी डी, जो सर प्रमाणित करना था उसी के सर चलेंगे, तो उसमें क्या हो जाएगा आपका जी एच हो जाएगा। अच्छा, इस त्रिभुज में अब यहाँ पे मुझे कौन सा लेना था, दूसरा हमें भुजा, इन इन दोनों को हमने प्रमाणित किया है यहाँ पे, तो हम लोग पहला सी डी और यहाँ जी एच लिए है, तो अब क्या हो जाएगा आपका, तो हम जो प्रूव कर रहे हैं उसमें हमें ए सी दिया हुआ है, तो ए सी के संगत यहाँ पे ये हो जाएगा एफ जी। ठीक है, तो हमने पहला भी प्रूव करके दिखा दिया ये दोनों समरूप करके। चलिए अब हमें दूसरे वाले पे चलना, तो सेकेंड नंबर में मैं समरूप दिखाना था त्रिभुज डी सी बी तथा, देखो डी सी बी तथा त्रिभुज दूसरा कौन सा था एच जी ई, इन दोनों में डी सी बी और एच जी ई, इन दोनों को, तो यहाँ पे यह कोण इसके बराबर हम लोग ऊपर दिखाए हैं, यहाँ एंगल बी सी डी बराबर में एंगल ई जी एच। अच्छा, दूसरा क्या हो जाएगा, तो हमने ऊपर दिखाया है कि एंगल बी एंगल ई के बराबर है। ये कैसे दिखाया था, क्योंकि ये पूरा त्रिभुज समरूप है तो इनके संगत कोण बराबर हो जाएगा, तो हम लोग दोनों ऊपर दिखा चुके हैं, साबित कर चुके हैं। तो यहां से हमारा त्रिभुज समरूप नहीं हो जाएगा जी। चलिए, तो त्रिभुज डी सी बी समरूप हो जाएगा त्रिभुज एच जी ई के, कैसे, एंगल एंगल समरूपता से। तो ये हमने प्रमाणित करके तीनों दिखा दिया। तो अब हम लोग इस वीडियो को यहीं पे इन करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आगे क्वेश्चन को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका Bharati Bhawan, Bharati Bhawan Ravikant sir, रविकांत सर, और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं।